Hello everyone, welcome to OOkul India के सबसे अफोर्डेबल लर्निंग प्लेटफॉर्म में आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आइए अपने इस Full Course और environment by Shankar IAS Academy को हम लोग आगे बढ़ाएंगे। chapter 16 को आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं, जो है conservation efforts के ऊपर। पिछला जो चैप्टर था that was on protected area networks, वहां पर हमने कुछ नेशनल इनिशिएटिव्स की बात करी है, जैसे कि आपके national park, wild life sanctuaries वगैरह की, और साथ ही साथ जो आपका ग्लोबल इनिशिएटिव होता है जिसमें हम लोगों ने यूनेस्को का जो एमएबी है, that is man and biosphere programme है, उसके अंतर्गत जो बायोस्फीयर रिजर्व्स वगैरह आते हैं उसके बारे में डिटेल में डिस्कशन किया था, ठीक है ना। हमने देखे थे कि इंडिया में कौन-कौन से नेशनल पार्क्स वगैरह हैं, कहाँ कहाँ पर हैं, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कितनी है और उनके बारे में क्या डेटा याद रखना है, किस तरीके से याद रखना है, वो भी मैंने आपको जो है पिछले लेक्चर में बताया था, पिछले चैप्टर में ही बताया था। और उसके बाद जब हमने बायोस्फीयर रिजर्व की बात करी थी तो वहाँ पर भी हमने देखा था डिटेल में सारे के सारे बायोस्फीयर रिजर्व्स के बारे में हमने डिटेल में बात करी थी, कहाँ पर हैं, कब डिक्लेयर किए गए हैं, किसके द्वारा डिक्लेयर किए जाते हैं। फिर एक लिस्ट की हमने बात की थी जो है W N B R, that is world network of biosphere reserve, उसके अंतर्गत बायोस्फीयर कब आ सकते हैं, क्या क्राइटेरिया वगैरह है, कौन-कौन से इंडिया के बायोस्फीयर रिजर्व ऐसे हैं जो उस लिस्ट में शामिल हैं, ये सारी की सारी बातें हम लोग अपने पिछले चैप्टर में कंप्लीट कर चुके हैं, ठीक है। और पिछले ही चैप्टर में हम लोगों ने एक बात और भी कही थी, आपको अगर शुरुआत में याद होगा पहले लेक्चर में, कि कुछ तो जैसे नेशनल इनिशिएटिव्स में मैंने आपको बताया था कि प्रोटेक्टेड एरियाज हैं, जैसे कि national parks, wild life sanctuary, conservation reserves, community reserves, और साथ ही साथ मैंने आपको कुछ और बताया था कि कुछ और स्पेशल प्रोजेक्ट्स भी हैं, जैसे कि Project Tiger है, प्रोजेक्ट एलिफेंट है, फिर इसी तरीके के जो एफर्ट्स हैं वो आपके क्रोकोडाइल के लिए किए गए हैं, डॉल्फिन्स वगैरह के लिए किए गए हैं, वल्चर्स के लिए किए गए हैं। तो ये सारे के सारे जो एफर्ट्स हैं, मैंने आपको बताया था कि ये क्या करते हैं, जो प्रोटेक्शन का या जो कंजर्वेशन का एक कंसेप्ट है उसको और ज़्यादा मजबूती प्रदान करते हैं या स्ट्रेंथन करते हैं। तो उन्हीं तरीके के जो conservation efforts थे उन्हीं के बारे में हम लोग जो है बात करेंगे इस चैप्टर में, ठीक है। तो आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी लोगों से एक बार फिर से एज यूजुअल रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि जो लोग इस कोर्स को, इस वीडियो सीरीज को फॉलो कर रहे हैं, जिनको ये पसंद आ रही है, वो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, कलीग्स के साथ, ताकि हमारे इन कोर्सेज का जो फ़ायदा है वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँच सके। और बाकी जो लोग चैनल पर नए हैं, जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, मैं उन लोगों से भी रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोग भी चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें, ताकि वीडियोस जो भी हमारी तरफ से पोस्ट हो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए, ठीक है। और साथ ही साथ इस पूरे के पूरे जो वीडियो सीरीज़ है उसका जो Full Course है वो हमारी वेबसाइट पर अवेलेबल है, वहाँ पर आपको सारे के सारे वीडियोस मिल जाएंगे, साथ ही साथ चैप्टर वाइज नोट्स मिल जाएंगे जिसको आप डाउनलोड कर सकते हैं, पीडीएफ के फॉर्म में वो नोट अवेलेबल रहते हैं और कभी भी आप अपने कन्वीनियंस के हिसाब से, अपनी सुविधा के हिसाब से जब चाहें आप चीज़ों को पढ़ सकते हैं। चैप्टर वाइज क्विजेस भी वहाँ पर बहुत जल्द जो है वो अपडेट कर दिए जाएंगे, ठीक है। चलिए, तो फिलहाल हम लोग जो है अपना discussion on chapter 16 conservation efforts part 1 के साथ स्टार्ट करते हैं।
देखिए, सबसे पहले हम यहाँ पर जो बात करेंगे, जिस स्पीशीज के कंजर्वेशन की हम लोग बात करने जा रहे हैं वो है टाइगर। ठीक, देखिए, a potential example of conservation of a highly endangered species is the Indian tiger. ठीक है, इंडियन टाइगर जिसका साइंटिफिक नेम आप लोगों को पता है Panthera tigris. And Indian tiger क्यों इंपॉर्टेंट है? एक तो इसलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये हाईली एंडेंजर्ड स्पीशीज है। ठीक, पहली बात। और दूसरी बात आपको पता है कि it is a national animal. ठीक है, नेशनल एनिमल भी जो है ये इंडिया का है। ठीक, कभी कभार लोगों को डाउट रहता है कि क्या इंडियन टाइगर या जो पैंथेरा टिग्रेस है क्या ये नेशनल एनिमल है या फिर जो लायन वगैरह है वो है, क्योंकि कुछ लोगों ने मुझे ऐसा बताया है या मतलब उनसे कभी पूछा गया तो उन्होंने ऐसा बताया है, मतलब ये चीज़ मेरे उसमें आई है, मेरे समझ में आई है कि कभी-कभी लोगों को ये भी लगा है कि लायन जो है वो इंडिया का नेशनल एनिमल है। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा लायन नहीं है, इट्स अ पैंथेरा टिग्रेस, यानी कि जिसको इंडियन टाइगर भी बोला जाता है। ठीक, उसमें वैसे बेसिकली जो है वो रॉयल बंगाल टाइगर है, वो इसकी एक स्पीशीज है, लेकिन जो मेन है वो यही है। ठीक है ना, इंडियन टाइगर या फिर जिसका साइंटिफिक नेम है पैंथेरा टिग्रेस। ठीक, और हाईली एंडेंजर्ड स्पीशीज भी ये है। The fall and rise in the number of tiger population in India is an index of the extent and the nature of conservation efforts. ठीक, अब यहां पर देखिए राइज एंड फॉल नहीं लिखा है, क्या लिखा है? फॉल एंड राइज, क्योंकि पहले क्या था, जब एज सच Conservation Efforts बहुत ज्यादा नहीं किए जाते थे तो तब क्या हुआ, इनका जो पॉपुलेशन थी, टाइगर की जो पॉपुलेशन थी वो क्या हो गई, वो काफी कम हो गई, इसीलिए ये हाईली एंडेंजर्ड बने। और उसके बाद फिर Conservation Efforts किया गया तो धीमे धीमे जो इनकी पॉपुलेशन में राइज है वो क्या हुआ, जो पॉपुलेशन है वो बढ़ती चली गई, उसमें राइज होता चला गया। तो इससे हमें ये पता लगा कि हमारा जो एक्सटेंट है और जो Conservation Efforts है उसका एक्सटेंट और नेचर कैसा रहा है, यानी कि जो हमने Conservation Efforts किए हैं उससे फायदा मिला है। ठीक, it is estimated that India had about 40,000 tigers in 1900। ठीक है, 1900 के सन में एस्टिमेट किया जाता है कि 40,000 टाइगर हमारे पास थे, जिनका नंबर जो है 1800 में, ठीक है, मतलब 1972 में, 1900 में थे 40,000 और लगभग 72 साल के बाद ये देखिए कितना कम हो गया। ठीक है ना, सिर्फ 1800 टाइगर हमारे पास रह गए। तो hence Project Tiger centrally sponsored scheme was launched in 1973 with the following objectives. तो इसीलिए जब देखा गया कि लगभग 70-72 साल में जो टाइगर की पॉपुलेशन है वो 40,000 से घटकर 18,000 में आ गई है, मतलब आप समझ सकते हैं कि 5% से भी कम, क्योंकि 40,000 का 5% विल बी 2,000, तो उससे भी कम यहाँ पर पॉपुलेशन हो गई है। 95% जो पॉपुलेशन है वो क्या हो चुकी है, वो खत्म हो चुकी है, या फिर वो पॉपुलेशन आप कह सकते हैं 95% डिक्लाइन कर गई। तो इसलिए फिर 1973 में जो है Project Tiger को लॉन्च किया गया। ठीक है, और Project Tiger क्या है, एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है। ठीक, सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम मतलब जिसमें जो केंद्र सरकार है, जो सेंट्रल गवर्नमेंट है, वो इसका जो फंड्स वगैरह है वो वहां से आता है। ठीक, देखिए इसके ऑब्जेक्टिव्स क्या क्या है, to ensure maintenance of available population of tigers in India, For scientific, economic, aesthetic, cultural and ecological value, यानी कि जो हमारे पास पॉपुलेशन अवेलेबल है उसको क्या करना है, उसके मेंटेनेंस को इंश्योर करना है, ठीक, ताकि उसको कोई नुकसान ना पहुंचे। और किसके लिए? साइंटिफिक पर्पस के लिए, economic purpose, aesthetic purpose, cultural और इकोलॉजिकल पर्पस या वैल्यू के लिए, ठीक है। इसके बाद to preserve for all times the areas of such biological importance as a national heritage for the benefit, education and enjoyment of the people. और जहां पर इस तरीके के टाइगर्स वगैरह पाए जाते हैं वहां की जो, जो भी ऐसे एरियाज हैं, ठीक है, उनको भी प्रिजर्व करना है, उनको भी कंजर्व करने की बात यहां पर की गई है, ठीक। एम क्या है? Conservation of the endangered species, जो एंडेंजर्ड स्पीशीज है उनको कंजर्व करने की बात की गई है। साथ ही साथ harmonising the right of the tribal people living in and around the tiger reserve, जो Tiger Reserve वगैरह हैं उनके इन एंड अराउंड रहने वाले जो ट्राइबल लोग हैं, ठीक है ना, उनके भी जो राइट्स वगैरह हैं, मतलब उसको भी नुकसान नहीं पहुंचना चाहिए। जैसे हमने बायोस्फीयर रिजर्व वगैरह में देखा था कि ह्यूमंस और environment दोनों को साथ लेके चलने की बात की जा रही थी, उसी तरीके से यहां पर भी बोला जा रहा है कि Tiger Reserves के अराउंड जो भी ट्राइबल पॉपुलेशन रहती है उनके भी राइट्स को हार्मोनाइज करके चलना है, उनमें भी हार्मनी होनी चाहिए, उनको भी नुकसान नहीं पहुंचना चाहिए, ठीक। इसके बाद अगर हम Tiger Reserves की बात कर लें तो Tiger Reserves क्या है? They are the areas that are notified for the protection of the tiger and its prey, यानी कि वहां पर टाइगर को भी प्रिजर्व किया जाएगा, प्रोटेक्ट किया जाएगा और उसका जो शिकार है उसको भी। क्यों? क्योंकि ऑब्वियस सी बात है, अब टाइगर घास तो खाएगा नहीं, है ना, तो टाइगर जो है वो आपको पता है कि tiger is a carnivorous animal. Carnivorous animal क्या होता है? जो दूसरे के फ्लेश खाता है, ठीक है। अब अगर कोई दूसरे का फ्लेश खाएगा तो उसके लिए फिर आपको क्या है, उसका जो प्रे वगैरह है वो भी चाहिए, है ना, मतलब प्रे भी होना चाहिए। अगर प्रे नहीं होगा तो फिर टाइगर को की पॉपुलेशन को फिर से नुकसान हो सकता है। तो इसीलिए टाइगर को भी प्रोटेक्ट करना है और उसका जो प्रे है उसको भी प्रोटेक्ट करना है, ठीक। And are governed by Project Tiger which was launched in the country in 1973, ठीक। इनिशियली हमारे वहां सिर्फ और सिर्फ 9 Tiger Reserves हुआ करते थे that were covered under the project and has currently increased to 50। और आज की डेट में जो डेटा है ये फिर से गवर्नमेंट के ऑफिशियल साइट से लिया गया है, तो आप इस पर भरोसा कर सकते हैं कि आज की डेट में जो Tiger Reserves Project Tiger के अंतर्गत है वो कितने हैं, 50, ठीक है। और वो कितने स्टेट्स में है, 18 स्टेट्स में, और इन 18 स्टेट्स को Tiger Reserve स्टेट्स भी बोला जाता है, ठीक। टोटल एरिया है इनका 71,027.10 kilometre square is covered by these Project Tiger areas. The state government shall, on the recommendation of the National Tiger Conservation Authority, notify an area as a tiger reserve. तो ये भी आपको पॉइंट जो है वो ध्यान रखना है कि किसी भी एरिया को Tiger Reserve कौन डिक्लेयर करेगा या कौन नोटिफाई करेगा, स्टेट गवर्नमेंट करेगा, और किसकी रिकमेंडेशन पे करेगा, एक अथॉरिटी है that is the NTCA, National Tiger Conservation Authority, उसके रिकमेंडेशन पे स्टेट गवर्नमेंट जो है किसी भी एरिया को Tiger Reserve घोषित कर सकता है, ठीक है। इसके बारे में भी अभी हम आगे चल के जो है देखेंगे about the National Tiger Conservation Authority के बारे में, ठीक है। देखिए ये जो मैप है ये गवर्नमेंट वेबसाइट से ही लिया गया है। यहाँ पर आपको ये सारे के सारे जो Tiger Reserves हैं इनके नाम देखने को मिल जाएंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पर दे आर 50 ओनली, ठीक है। और साथ ही साथ यहाँ पर सारे के सारे नंबर भी आपको देखने को मिल जाएंगे। तो फिर से बात वही है कि क्या ये 50 के 50 याद रखने हैं, ठीक है। मतलब वैसे तो क्या ज़्यादा मुश्किल नहीं है, अगर आप दो तीन बार पढ़ें, मैप में देखें तो याद हो जाएंगे। लेकिन अगर फिर भी आप याद नहीं कर पाते हैं तो जो मेजर मेजर है उनको ज़रूर याद रखें, ठीक है ना। जैसे कि राजा जी Tiger Reserve इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसके बाद आप देखेंगे कॉर्बेट Tiger Reserve जो है वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उसके बाद आप इसमें और चेक कर लीजिए, ठीक है। आप इसमें कुछ और भी देखेंगे तो वो भी, जैसे आपको यहाँ पर रणथंभौर दिख रहा है, रणथंभौर Tiger Reserve, ठीक है, तो वो भी इंपॉर्टेंट है। तो इस तरीके के जो कुछ कुछ Tiger Reserves हैं वो थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। बाकी आप अपने वही स्टेट का जो है कम से कम उनको थोड़ा सा यहाँ पर देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। आगे इसमें यह लिखा गया है कि Tiger Reserve में क्या-क्या होता है। Tiger Reserve में भी उसी तरीके से जो कोर जोन है, बफर जोन है, उसी तरीके से होता है जैसे हम लोगों ने बीआर में पढ़ा है, ठीक है ना, बायोस्फीयर रिजर्व में पढ़ा है। तो इसमें भी देख लीजिए कोर जोन है, critical tiger habitat areas established on the basis of scientific and objective criteria. इसके आधार पर इस एरिया को जो है वो डिक्लेयर किया गया है। These areas are required to be kept as inviolate of the purposes of tiger conservation without affecting the rights of the scheduled tribes or such other forest dwellers. तो इस एरिया को भी जो है इनवॉयलेट रखना है। इनवॉयलेट का मतलब वही है कि यहाँ पर भी क्या है कि वॉयलेशन वगैरह ज़्यादा नहीं होना चाहिए, जो एक्टिविटीज वगैरह है वो बेयर मिनिमम होनी चाहिए, ठीक है। These areas are notified by the state government in consultation with the expert committee constituted for that purpose. और ये एरिया जो है वो कैसे नोटिफाई होगा, हमने पहले देखा है कि स्टेट गवर्नमेंट जो है वो पूरा का पूरा किसी भी एरिया को एज अ Tiger Reserve घोषित कर सकती है, ठीक है, नोटिफाई कर सकती है। तो उसके बाद उस Tiger Reserve के अंदर भी जो कोर जोन वगैरह होगा, ठीक है, वो कौन नोटिफाई करेगा, वो भी स्टेट गवर्नमेंट ही नोटिफाई करेगा on the consultation of the expert committee. उस पर्पस के लिए जो एक्सपर्ट कमेटी बनाई जा रही है उसकी कंसल्टेशन के बाद स्टेट गवर्नमेंट किसी भी एरिया को क्या कर सकता है, Tiger Reserve के अंदर कोर जोन नोटिफाई कर सकता है, ठीक। इसके बाद देखिए फिर से वही बफर जोन, सेम कंसेप्ट है जैसे हमने बायोस्फीयर रिजर्व में पढ़ा है कि peripheral area to the critical tiger habitat और द कोर एरिया, ठीक है, यानी कि जो कोर एरिया है या जिसको क्रिटिकल टाइगर हैबिटेट भी बोला जाता है उसका पेरिफेरल एरिया, पेरिफेरल मतलब उसके जो बाहर का एरिया है, जो उसका आउटसाइड एरिया है, ठीक है ना, आउटसाइड पेरिफेरी का जो एरिया है वो, ठीक। Where a lesser degree of habitat protection is required to ensure the integrity of the critical tiger habitat with adequate dispersal of tiger for tiger species. यानी कि वही बात है कि जैसे कोर एरिया में क्या है कि एक्टिविटी जो है वो बेयर मिनिमम है, ठीक है, मतलब बिल्कुल ही वहां पर बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट प्रोटेक्शन वगैरह है, कंजर्वेशन की जो स्ट्रेटेजी वगैरह है वो काफ़ी ज़्यादा है, वहां पर जो प्रोटेक्शन की आप कह सकते हैं कि जो स्ट्रिक्टनेस है वो काफ़ी ज़्यादा है। लेकिन as compare to the core area अगर आप थोड़ा सा बाहर आते हैं, बफर जोन में आते हैं या बफर एरिया में आते हैं, तो वहां पर क्या होगा कि प्रोटेक्शन है तो सही लेकिन उतनी ज़्यादा स्ट्रिक्टनेस नहीं है, ठीक है, थोड़ा सा स्ट्रिक्टनेस कम है और वहां पर थोड़ा बहुत क्या है कि एक्टिविटीज़ को भी करने दिया जाता है, ठीक। It aims at promoting coexistence between the wildlife and human activity with due recognition of the livelihood, developmental, social and cultural rights of the local people. तो यहाँ पर लोकल पीपल के जो भी इस तरीके के राइट्स हैं उनको भी बनाए रखा जाता है और साथ ही साथ जो वाइल्ड लाइफ है, वाइल्ड लाइफ को भी कंजर्व करने का यहाँ पर काम किया जाता है, ठीक। The limits of such areas are determined on the basis of scientific and objective criteria in consultation with the concerned Gram Sabha and an expert committee constituted for this purpose. यानी कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ग्राम सभा का भी रोल यहाँ पर आ रहा है। जैसे हमने पीछे देखा कोर जोन में सिर्फ और सिर्फ जो एक्सपर्ट कमेटी बनाई जाती है उनकी कंसल्टेशन के बाद किसी भी एरिया को स्टेट गवर्नमेंट जो है within a tiger reserve core zone notify कर सकती है, लेकिन यहाँ पर ग्राम सभा का भी रोल है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ह्यूमंस को भी जो है वो इक्वली इंपॉर्टेंस दी जा रही है, ठीक। No alteration in the boundaries of a tiger reserve shall be made except on the recommendation of the tiger National Tiger Conservation Authority and the approval of the National Board for Wildlife. देखिए National Board for Wildlife के बारे में हम लोगों ने पीछे जब national park wild life sanctuary पढ़ा था वहां पर भी था कि स्टेट गवर्नमेंट हालांकि जो है किसी भी नेशनल पार्क या वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को क्या करती है, डिक्लेयर करती है, लेकिन उसकी जो बाउंड्रीज वगैरह में चेंज करना है तो वो National Board for Wildlife के रिकमेंडेशन से या उसके अप्रूवल से ही होता है। तो यहाँ पर भी वही बात है कि बाउंड्री का जो ऑल्टरेशन है वो किसके द्वारा किया जाएगा, उसके लिए रिकमेंडेशन देगा आपको जो ntca है, that is National Tiger Conservation Authority, और साथ ही साथ उसका अप्रूवल मिलना चाहिए जो National Board for Wildlife है उसकी तरफ से, ठीक। इसके बाद no state government shall denotify a tiger reserve except in public interest with the approval of the National Tiger Conservation Authority and the approval of the National Board for Wildlife. यानी कि किसी भी एरिया को अगर कोई भी Tiger Reserve एक बार बन गया है, ठीक है, किसी भी एरिया को Tiger Reserve घोषित कर दिया है, तो कोई भी स्टेट गवर्नमेंट उसको डी नोटिफाई नहीं कर सकती। No state government shall denotify, ठीक, कि पब्लिक इंटरेस्ट में अगर आप कहें कि ये लोगों के भले के लिए हम क्या कर रहे हैं कि इस एरिया को Tiger Reserve घोषित कर करा था हमने, उसको हटा रहे हैं, तो ऐसा नहीं कर सकते, ठीक है, जब तक ntca का अप्रूवल ना हो और साथ ही साथ जो National Board for Wildlife है उसका अप्रूवल भी होना चाहिए, ठीक। इसके बाद देख लेते हैं National Tiger Conservation Authority that NTCA, ये क्या है। अब ये अमेंडमेंट एक्ट ऑफ 2006 जो है ये प्रोवाइड करता है for the constitution of a statutory authority known as the National Tiger Conservation Authority to aid in the implementation of the measures of the conservation of tiger. अब यहां पर इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको ध्यान रखना है कि जैसे हमने पीछे देखा था कि जो हमारा WPA है, WPA 1972 में जो बना था, that is the Wildlife Protection Act of 1972, इसके तहत क्या बने थे, नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ठीक है। इसके बाद यही जब WPA का अमेंडमेंट किया गया 2002 में, तो वहां से हमारे पास निकल के आए community reserve and the conservation reserve, ठीक। फिर सिमिलरली जब इस एक्ट का WPA का ही अमेंडमेंट किया गया है, WPA amendment 2006, तो वहां से ये बॉडी निकल के आई है, that is the National Tiger Conservation Authority, ठीक है।
और ये क्यों बनाई गई है? ताकि जो कंजर्वेशन ऑफ टाइगर को लेकर जो भी कदम उठाए जाने हैं उनके इंप्लीमेंटेशन में मदद कर सके, इसलिए ये इस अथॉरिटी को बनाया गया है। ध्यान रखेंगे, इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि डब्ल्यू पी ए का जो अमेंडमेंट हुआ है 2006 में, उसके अंतर्गत ये बॉडी बनी है। सिमिलरली आप यहाँ पर ये भी ध्यान रखिएगा कि सी आर और सी आर यानी कि कम्युनिटी रिजर्व और कंजर्वेशन रिजर्व जो है वो 2002 के अमेंडमेंट से बने थे, और डब्ल्यू पी ए 1972 जो ओरिजिनल था उसके तहत N P that is national park और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है वो बने थे। ठीक है, इसके बाद देखिए कि इसके पावर्स और फंक्शंस वगैरह क्या है, that is NTCA के। To approve the tiger conservation plan prepared by the state government. State government ने जो टाइगर कंजर्वेशन प्लान बना है उसको अप्रूव करना इसका एक फंक्शन है। To evaluate and assess various aspects of sustainable ecology and disallow any ecologically unsustainable land use such as mining, industry and other projects within tiger reserves. ठीक है, कि जो सस्टेनेबल ecology है उसके वेरियस एस्पेक्ट्स को इवेल्युएट करना और असेस करना, और साथ ही साथ कोई भी अनसस्टेनेबल लैंड यूज जो है जैसे कि माइनिंग है, ठीक है, इंडस्ट्री है, या कोई भी ऐसा प्रोजेक्ट जो इकोलॉजिकली अनसस्टेनेबल है उसको with in the tiger reserves क्या करना है, डिसअलाउ करना है, ये भी इसका फंक्शन है। इसके बाद to lay down normative standards for tourism activities and guidelines for project tiger from time to time for tiger conservation in the buffer and core area of tiger reserves and ensure their due compliance. यानी कि टूरिज्म के लिए या इस तरीके के कोई भी और एक्टिविटीज के लिए गाइडलाइंस देना, ठीक है, गाइडलाइंस देना जो है वो इसका काम है, किसका, ntca का, सो that कि टाइगर कंजर्वेशन जो है उस पर असर ना पड़े, बफर एरिया में भी कोर एरिया के लिए भी गाइडलाइंस वगैरह दिए जाएंगे, और ये सुनिश्चित करना कि वो जो गाइडलाइंस है उनका प्रॉपरली कंप्लायंस भी हो रहा है, ठीक है, क्योंकि कोई भी गाइडलाइंस बनाने का पीछे मतलब ऐसा केवल बनाने से कुछ नहीं होगा जब तक उसका प्रॉपर कंप्लायंस वगैरह नहीं होता है, तो वो भी देखना इसी का काम है, ठीक है। अगला है to provide information on protection measures including future conservation plan, estimation of population of tiger and its natural prey species, status of habitats, disease surveillance, mortality survey, patrolling, reports on untoward happening and such other management aspects as it may deem fit including the future plan of conservation. ठीक है, यानी कि जो प्रोटेक्शन मेजर्स हैं, जो प्रोटेक्शन मेजर्स हैं उसको लेकर इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करना भी इसी का काम है, जैसे कि फ्यूचर में कंजर्वेशन प्लान क्या होना चाहिए, पॉपुलेशन के टाइगर का एस्टिमेशन की कितनी पॉपुलेशन टाइगर की हो रही है ये भी देखना है, उसका जो नेचुरल प्रे है, ठीक है, यानी कि जो उसके शिकार है उनकी पॉपुलेशन क्या है उसको भी देखना है, जो उनका हैबिटेट है उसका स्टेटस क्या है, क्या उसको कहीं कोई नुकसान तो नहीं पहुंच रहा है वो देखना है, डिजीज वगैरह का सर्वेलांस करना कि कहीं कोई डिजीज वगैरह तो नहीं फैल रही है, मोर्टेलिटी सर्वे कि टाइगर्स की अगर डेथ हो रही है तो उसका भी बारे में जानना इसका काम है, पेट्रोलिंग करना काम है, ठीक है, कोई अनटूवर्ड हैपनिंग होती है, अनटूवर्ड हैपनिंग मतलब कोई अनप्लेजेंट हैपनिंग होती है, ठीक है, तो उसके बारे में रिपोर्ट देना, और साथ ही साथ other management aspects as it may deem fit including future plan of conservation, ये करना भी किसका काम है, ntca का। तो ntca आप समझ सकते हैं काफी एक इंपॉर्टेंट बॉडी यहाँ पर हमें लग रहा है कि एक इंपॉर्टेंट बॉडी है, ठीक है।
To ensure that tiger reserves and areas linking on protected area और tiger reserve with another protected area और tiger reserve are not diverted for ecologically unsustainable uses, यानी कि जो भी एरिया है जो एक प्रोटेक्टेड एरिया जो Tiger Reserve है या दूसरे Tiger Reserve को जो जोड़ने वाला एरिया है वो अनसस्टेनेबल यूज उसका नहीं हो रहा है, ये भी इनका देखना है, ठीक है। Except in public interest and with the approval of the National Board for Wildlife, यानी कि अगर National Board for Wildlife अगर किसी ऐसे लिंकिंग एरिया को अप्रूव कर देता है कि उसको पब्लिक इंटरेस्ट के लिए किसी और काम में लगाया जा सकता है तो अब किया जा सकता है, अदरवाइज फिर उसको यूज किसी और पर्पस के लिए और खासकर स्पेशली कोई इकोलॉजिकली अनसस्टेनेबल यूज के लिए तो बिल्कुल भी नहीं किया जाएगा, ठीक। आगे देखिए, to facilitate and support tiger reserve management in the state for biodiversity conservation initiatives through eco development and people's participation as per approved management plans and to support similar initiative in adjoining areas consistent with the central and state laws, ठीक है। यानी कि क्या सपोर्ट करना है, फैसिलिटेट और सपोर्ट करना है Tiger Reserve मैनेजमेंट को, ठीक है। Tiger Reserve का जो मैनेजमेंट इन द स्टेट उसको बायो, बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन के लिए इनिशिएटिव्स के लिए उसको फैसिलिटेट करना है और उसको सपोर्ट करना है, ठीक। और कैसे करेगा, through eco development and people का जो पार्टिसिपेशन है वो भी, ठीक है। और as per the approved management plan, जो मैनेजमेंट का प्लान है उसमें लोगों का क्या रोल है, क्या एक्टिविटीज वो लोग कर सकते हैं, क्या नहीं कर सकते हैं, ठीक है, इकोलो-, इको-, इकोलॉजिकल डेवलपमेंट कैसे होगा, उन सब के बारे में जो है वो उस सबको फैसिलिटेट करना और सपोर्ट करना भी ntca का ही काम है, ठीक है। And to support similar initiatives in adjoining area, जो एडजॉइनिंग एरियाज है उनमें इस तरीके के जो सिमिलर इनिशिएटिव्स हैं जो कि सेंट्रल और स्टेट लॉस से कंसिस्टेंट है, यानी कि उसके अगेंस्ट नहीं होने चाहिए, उसके कंसिस्टेंट जो भी इस तरीके के इनिशिएटिव्स हैं उनको भी सपोर्ट करना ntca का ही काम है, ठीक। इसके बाद है to ensure critical support including scientific, information technology and legal support for better implementation of the tiger conservation plan. Tiger conservation plan जो है उसके बेहतर इंप्लीमेंटेशन के लिए, ठीक है, बेटर इंप्लीमेंटेशन के लिए क्या है, क्रिटिकल सपोर्ट प्रोवाइड करना है, उसको इंश्योर करना है, जैसे कि साइंटिफिक, IT, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और लीगल सपोर्ट, ठीक। अगला है to facilitate ongoing capacity building programme for skill development of officers and staff of tiger reserves, ठीक है। हमें कैपेसिटी बिल्ड करनी है ताकि जो वहां के ऑफिसर्स हैं, जो स्टाफ है Tiger Reserves का, उनको क्या करा जा सके, उनके स्किल डेवलपमेंट के लिए प्रोग्राम वगैरह जो है वो चलाए जा सके, उसके लिए भी फैसिलिटेशन करना है, कैपेसिटी बिल्डिंग करनी है। ये सारा का सारा किसका फंक्शंस हो गया, आपका जो ntca है, National Tiger Conservation Authority, उसका, ठीक। इसके बाद अगर हम बात करते हैं Estimation of Tiger Population की, तो the process of estimating the number of tigers in a given area is called tiger census, ठीक है। जैसे ह्यूमंस का, या आप कह सकते हैं जो ह्यूमन पॉपुलेशन है उसका जो सेंसस होता है, जो जनगणना होती है हर 10 साल में, उसी प्रकार से टाइगर्स को गिनने की जो एक प्रोसेस है उसको बोला जाता है टाइगर सेंसस, ठीक।
This exercise provides us with an estimate of tiger number, density and change in tiger indices, a measure of tiger occupancy in a given area. तो इस एक्सरसाइज से इस पूरी की पूरी जो टाइगर सेंसस है इससे हमें क्या पता लगेगा, टाइगर के नंबर का पता लगेगा पहली बात तो, ठीक है। दूसरी बात ये पता लगेगा कि उनकी डेंसिटी कितनी है एरिया में, और साथ ही साथ हमें ये पता लगेगा कि जो टाइगर की इंडिसीज है उसमें क्या-क्या चेंज आ रहा है। मतलब टाइगर ऐसा हो सकता है कि कहीं पर कम है, कहीं दूसरी जगह माइग्रेट कर गए, तो वो सारी चीज़ें जो है हम इस टाइगर सेंसस के थ्रू पता लगा सकते हैं, ठीक। It is conducted at regular intervals to know the current tiger populations and population trend, ठीक है। अब ये रेगुलर इंटरवल कितना है इसको अभी हम आगे जाके देखते हैं, ठीक है। इसमें लिखा गया है कि ये भी रेगुलर इंटरवल में होती है। जैसे ह्यूमंस की पॉपुलेशन मैंने आपको बताया कि जो जनगणना है, जो सेंसस है वो कितने साल में होता है, दस साल में होता है। तो सिमिलरली देखेंगे अभी हम आगे जाके कि क्या ये दस साल में होता है या उससे पहले होता है या उसके बाद होता है, जो भी है वो यहाँ पर देखेंगे, ठीक है। आगे देखिए, besides estimating the number of tigers, the method also helps to gather information on the density of tiger population and associated prey. यानी कि टाइगर का नंबर तो ये एस्टिमेट करता ही है, साथ ही साथ ये और क्या एस्टिमेट करता है, ये टाइगर पॉपुलेशन की जो डेंसिटी है, जैसे ह्यूमन पॉपुलेशन की डेंसिटी होती है ना, डेंस मतलब total number of population per unit area में कितने लोग हैं, वो भी यहाँ के थ्रू हम लोग पता लगा सकते हैं। और साथ ही साथ उसका जो एसोसिएटेड प्रे है उसकी भी पॉपुलेशन और उसकी भी डेंसिटी का पता इसमें लगाया जाता है। क्योंकि आपको पहले ही बताया ये बहुत इंपॉर्टेंट है टाइगर के केस में स्पेसिफिकली बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि टाइगर को ऐसा क्योंकि पेड़ पौधे पत्ती तो खाएगा नहीं, और साथ ही साथ ऐसा भी नहीं है कि आप उसको जाके खाना खिलाएंगे, ऐसा भी नहीं होगा, है ना। तो वाइल्ड एनिमल है, साथ ही साथ कार्निवोरस एनिमल है, तो उसके लिए जो प्रे है उसका भी वहां पर होना जरूरी है, तभी जाके वो सस्टेनेबल तरीके से उसकी पॉपुलेशन जो है वो कंजर्व रह सकती है, ठीक। इसके बाद जो मोस्ट कॉमनली यूज टेक्निक है in the past, that was pug mark census technique. Pug mark मतलब जो उसके पंजे के निशान होते थे, ठीक है, जो पंजे के निशान होते थे शेर के, उसके अकॉर्डिंग ये सेंसस किया जाता था, ठीक। इसमें भी अलग-अलग होता है कि फीमेल के जो निशान है, जो फीमेल के पंजे के निशान है वो अलग प्रकार के होते हैं, ठीक है, जो मेल के होते हैं वो अलग प्रकार के होते हैं, मतलब उतना ज़्यादा डिटेल में जाने की जरूरत हमें नहीं है। ये आपको समझ में आना चाहिए कि पग मार्क सेंसस टेक्निक के थ्रू इसको यूज किया जाता था। In this method the imprints of the pug mark of the tiger were recorded and used as a basis for identification of individuals. Now it is largely used as one of the indices of tiger occurrence and relative abundance. और recent method जो है जिसके थ्रू हम लोग टाइगर के नंबर को एस्टिमेट करते हैं वो है कैमरा ट्रैपिंग। आज की डेट में तो कैमरा वगैरह लगाए जाते हैं तो उसके थ्रू भी उसको ट्रैप किया जाता है, और साथ ही साथ डीएनए फिंगरप्रिंटिंग का थ्रू भी टाइगर के सेंसस को किया जाता है, यानी कि जो टाइगर का नंबर है उसको एस्टिमेट किया जाता है, ठीक है। कैमरा ट्रैपिंग में क्या होता है, the photograph of a tiger is taken and individuals are differentiated on the basis of stripes on the body, ठीक है। जैसे कि आपको एक चीज पता होगी कि जैसे ह्यूमन बींग्स होते हैं, जो हमारे, हमारा बेसिकली जो फिंगरप्रिंट होता है, आपको पता है कि किसी भी दो इंडिविजुअल्स का जो फिंगरप्रिंट है वो सेम नहीं होगा, ठीक है। सिमिलरली टाइगर्स के केस में ये बोला जाता है कि जो टाइगर्स की बॉडी में आपने देखे होंगे जो स्ट्रिप्स होते हैं, स्ट्रिप्स या स्ट्राइप्स जो भी बोले हैं इसको, ठीक है, वो दो टाइगर के बॉडी में जो स्ट्रिप्स और स्ट्राइप्स होते हैं वो एक जैसे नहीं होते, तो वो बेसिकली उनका, उनको आपस में डिफ्रेंशिएट करने के लिए उससे किया जा सकता है, ठीक। और जो लेटेस्ट टेक्निक है डीएनए फिंगरप्रिंटिंग की of tigers, that can be identified from their scats. Scats मतलब जो उनका वेस्ट मटेरियल होता है उसके थ्रू, ठीक है ना, वेस्ट मटेरियल जो सॉलिड वेस्ट मटेरियल होता है in the form of faeces आप उसको बोल सकते हैं, उसके थ्रू भी उसकी डीएनए प्रिंटिंग का जो डीएनए फिंगरप्रिंटिंग वगैरह है उसके थ्रू उसको किया जाता है, ठीक। इसके बाद जो ऑल इंडिया टाइगर एस्टिमेशन है 2018 की, this is the latest one, ठीक है, क्योंकि अभी 2021 चल रहा है तो लेटेस्ट यही है, ठीक है। The all India tiger estimation exercise is one of the most crucial components of our national tiger conservation efforts. 2006 से ये स्टार्ट हुई है। This monitoring exercise is being undertaken every 4 years, ठीक है, तो उसको ध्यान रखेंगे। 2006 में हुई है, फिर 2010 में हुई है, फिर 2014 में हुई है, और रिसेंट जो डेटा हमारे पास अवेलेबल है दैट इज 2018, ठीक है, और अगली जो है वो 2022 में होगी। तो जब तक 2022 की होगी उसके बाद जब उसका डेटा आएगा तब तक हमारे लिए इंपॉर्टेंट यही है 2018 वाला, और उसका कंपैरिजन विद 2014 की कहां पर बढ़े कहां पर कम हुए, ये सारी चीज, ठीक। इसके बाद according to the result of the tiger census the total count of tiger has risen to 2967 from triple two six in 2014, यानी कि 2014 में जो थे वो 2226 टाइगर थे और 2018 में देखा गया कि वो 2967 टाइगर हमारे पास हो गए, यानी कि 741 इंडिविजुअल जो है वो यहाँ पर बड़े हैं, और जिनकी एज कितनी है, एक साल से ज्यादा, एक साल से ज्यादा वालों का यहाँ पर जो है वो देखा जाता है, यानी कि 33% जो है वो 4 साल में टाइगर की पॉपुलेशन बढ़ी है। इससे हम कह सकते हैं कि हमारा जो, अ, Conservation efforts हैं वो फ्रूटफुल साबित हो रहे हैं, ठीक। This is by far the biggest increase in tiger count in terms of both numbers and percentage. तो नंबर के आधार पर भी जो 741 है और जो परसेंटेज के आधार पर जो 33% के आसपास है, ये अब तक का सबसे बड़ा, सबसे ज्यादा जो बढ़ोतरी है वो इसी बार में देखी गई है, ठीक है। Since the 4 yearly census using camera traps and capture mark recapture method began in 2006, ठीक है, तो जब से 2006 से इस तरीके की टेक्निक स्टार्ट हुई है टाइगर सेंसस की, उसके बाद से देखा जाए तो 2014 से 2018 में जो बढ़त हुई है 33% या 741 इंडिविजुअल्स की, वो सबसे ज्यादा, सबसे बड़ी जो है बढ़त है, ठीक। मेजर फाइंडिंग थोड़ा सा आप लोग यहाँ पर नोट डाउन कर सकते हैं, इंपॉर्टेंट हो सकता है आप लोगों के एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। मध्य प्रदेश में जो है वो सबसे ज्यादा टाइगर है 526, फॉलोड बाय कर्नाटक जहां पर 524 है, और उत्तराखंड जहां पर 442 टाइगर है, ठीक है। जो मेजर है वो यही आप याद कर सकते हैं, अदरवाइज इसकी आप पूरी की पूरी रिपोर्ट देखेंगे तो उसमें तो आपको सारे के सारे टाइगर के बारे में जो है, मतलब सारे के सारे टाइगर्स किस स्टेट में कितने हैं वो सब दिया गया, लेकिन उतना ज़्यादा हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। शुरुआत के तीन आप याद रख सकते हैं कि मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा है 526, उसके बाद कर्नाटक में 524 और उत्तराखंड में 442।
बयालीस, ठीक। ये तो इंडिविजुअल का नंबर हो गया। इसके बाद अगर हम इंक्रीज की बात करते हैं, इंक्रीज मतलब वही 14 से 18, तो सबसे ज्यादा जो इंक्रीज हुआ है वो भी मध्य प्रदेश में ही हुआ है, 71%, ठीक है। उसके बाद महाराष्ट्र है 64% और फिर कर्नाटक है 29%। छत्तीसगढ़ और मिजोरम दो ऐसे स्टेट है जहां पर टाइगर की पॉपुलेशन कम हुई है। तो यहां पर आप समझ सकते हैं कि छत्तीसगढ़ और मिजोरम में कुछ चीजें ऐसी हुई होंगी कि जिसकी वजह से या तो इसकी पॉपुलेशन को प्रॉपरली एस्टिमेट नहीं किया गया है, या फिर वाकई में हो सकता है कि यहाँ पर पॉपुलेशन वगैरह जो है वो कम हो गई हो। तो ये चीजें यहाँ के लिए थोड़ा सा चिंताजनक है, ठीक है। An evaluation of India's 50 tiger sanctuaries was also released along with the fourth national tiger estimation, जो टाइगर सेंसस जिसको बोलते हैं। और फोर्थ क्यों बोला जा रहा है? क्योंकि वही 2006 में पहली, 10 में दूसरी, 14 में तीसरी और 2018 में जो है ये फोर्थ है, ठीक। मध्य प्रदेश की जो पेंच सेंचुरी है और केरला की जो पेरियार सेंचुरी है that emerged as the best managed tiger reserves in the country. तो ये भी आप थोड़ा सा याद कर सकते हैं, एग्जाम में पूछा जा सकता है कि सबसे बेस्ट मैनेज्ड Tiger Reserve कौन से है, तो वो है एक तो पेंच सेंचुरी है और मध्य प्रदेश की, और दूसरी है केरला की जो है पेरियार सेंचुरी वो, ठीक। इसके बाद तमिलनाडु की एक है that is Sathyamangalam tiger reserve, इसमें क्या रजिस्टर हुआ है, मैक्सिमम इंप्रूवमेंट सिंस 2014। यहाँ पर मैक्सिमम इंप्रूवमेंट देखने को मिला है। जो दाम्पा एंड राजाजी रिजर्व है, दाम्पा कहाँ है मिजोरम में और राजाजी कहाँ है उत्तराखंड में, are at the bottom of the list in terms of tiger count. यहाँ पर टाइगर काउंट सबसे कम देखने को मिले हैं, ठीक है। और कहीं कहीं पर जो है बिल्कुल भी टाइगर देखने को नहीं मिले हैं, जैसे कि बुक्सा है इन वेस्ट बंगाल, पलामाऊ है इन झारखंड एंड डाम्पा है इन मिजोरम रिजर्व। यहाँ पर टाइगर की पॉपुलेशन देखने को बिल्कुल भी नहीं मिली है, यानी कि यहाँ पर कोई भी टाइगर एस्टिमेट नहीं किया गया है, ठीक। इसके बाद अगर हम इंटरनेशनल कोऑपरेशन की बात कर लें तो India has a memorandum of understanding. India ने एक एमओयू साइन किया है with Nepal on controlling trans boundary illegal trade in wild life, ठीक है। यानी कि वाइल्ड लाइफ में क्या है, इलीगल ट्रेड जो है ट्रांस बाउंड्री इंडिया से नेपाल में जो है वो ट्रेड को क्या करना है, कंट्रोल करना है। And conservation apart from a protocol and tiger conservation with China. China के साथ भी टाइगर कंजर्वेशन को लेकर एक प्रोटोकॉल है और एमओयू इंडिया ने साइन किया हुआ है विद नेपाल एज वेल, ठीक। The process is on for bilateral protocol with Bangladesh, Bhutan and Myanmar. तो इनके साथ भी प्रोटोकॉल बनाने को लेकर जो है वो प्रोसेस चल रही है। Global tiger forum of tiger range countries has been created for addressing the international issues related to tiger conservation. Tiger के कंजर्वेशन को लेकर जो इंटरनेशनल इश्यूज हैं, ठीक है ना, जो अंतर्राष्ट्रीय मुद्दे हैं, उनको एड्रेस करने के लिए एक ग्लोबल टाइगर फोरम बनाने की बात की जा रही है of the tiger range countries, मतलब इसको बना लिया गया है, ठीक। इसके बाद एक इंपॉर्टेंट पॉइंट यहां पर और जो दिया गया है that is about the global tiger day. इसको थोड़ा सा देख लें। Global Tiger Day जो है that was observe for the first time in 2010, 2010 में पहली बार ऑब्जर्व किया गया at Saint Petersburg tiger summit in Russia, when all 13 tiger range countries came together for the first time with the commitment of doubling the number of wild tigers by 2022. 2010 में ये जो 13 टाइगर रेंज कंट्रीज है ये एक साथ आई और उन्होंने क्या कमिटमेंट करा कि जो टाइगर की पॉपुलेशन है उसको 2022 तक क्या कर लिया जाएगा, दुगना कर लिया जाएगा। तो उसी समय जब 2010 में ये देश मिले, 13 टाइगर रेंज कंट्रीज मिले, तो उसी दिन को जो है वो वहां से Global Tiger Day का कंसेप्ट निकल के आया, ठीक है। और ये डे जो है एनुअली सेलिब्रेट किया जाता है 29 जुलाई को, इसको थोड़ा सा आप ध्यान रख लें। Global Tiger Recovery Plan which outlines how each country can contribute to the ambitious goal is known as TX2, ठीक है। TX2 या TX, इसको T into two भी बोल सकते हैं क्योंकि टाइगर की पॉपुलेशन को दुगना करने की बात है। तो यहां पर कि किस तरीके से हर कंट्री अपना कंट्रीब्यूशन करेगी, योगदान देगी और टाइगर की पॉपुलेशन को 2022 तक दुगना करा जाएगा, उस प्लान को बोला जाता है या उस गोल को बोला जाता है TX2। तो आपसे एग्जाम में जैसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, स्टेटमेंट के फॉर्म में आ सकता है, या फिर आपसे पूछा जा सकता है कि TX2 plan जो है ये क्या है, तो आपको पता होना चाहिए TX2 plan is basically global tiger recovery plan, या फिर आप कह सकते हैं कि जो 13 टाइगर रेंज कंट्रीज है, जब वो सेंट पीटरबर्ग में 2010 में मिले तो उन्होंने एक टारगेट बनाया या एक प्लान बनाया कि टाइगर की जो संख्या है उसको 2022 तक क्या किया जाएगा, डबल किया जाएगा। तो उसमें किस तरीके से हर देश अपना कंट्रीब्यूशन दे रहा है, उसी का जो प्लान है that is your TX2, ठीक है। चलिए, तो Project Tiger के बारे में हम लोगों ने समझ लिया यहाँ पर अच्छे से किस तरीके से टाइगर की पॉपुलेशन वगैरह को जो है वो एस्टिमेट किया जाता है, ठीक है ना। उसमें पग मार्क देखे जाते हैं, उसमें डीएनए फिंगरप्रिंटिंग वगैरह होती है, कैमरे से भी ट्रैप किया जाता है, ये सारी बातें समझ ली। साथ ही साथ हमने ntca के बारे में जाना, काफ़ी इंपॉर्टेंट बॉडी है और ये सब चीज़ें, ठीक है। चलिए, तो इस लेक्चर को हम लोग यहाँ पर इतना ही रखते हैं। टाइगर के बारे में हम लोगों ने बात कर ली है। अगले लेक्चर में थोड़ा सा एक दो इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है, मतलब एक दो स्पीशीज़ के बारे में, जैसे कि एलिफेंट है तो एलिफेंट थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, उसके बारे में एक लेक्चर लगेगा, ठीक है। Then we have vultures, vultures का एक बहुत इंपॉर्टेंट मुद्दा है, उसके बारे में थोड़ा सा बात करेंगे। उसके बाद छोटे छोटे पॉइंट्स और दिए गए हैं, जैसे वन हॉर्न राइनोसेरस दिया हुआ है आपका, देन आपका डॉल्फिन दिया हुआ है, देन आपका क्रोकोडाइल वगैरह दिया हुआ है, ठीक है। ये सारे के सारे जो हंगुल है, प्रोजेक्ट हंगुल वगैरह, स्नो लेपर्ड को लेकर बात की गई है, तो वो सारे के सारे इसमें हम लोग बात करेंगे इसी चैप्टर में। और I think around 4 से 5 लेक्चर में ये जो चैप्टर है पूरा का पूरा कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। चलिए, तो कंटेंट रिलेटेड अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप हमारा जो टेलीग्राम का ग्रुप है that is OOkul GS UPSC discussion forum, इसको ज्वाइन कर सकते हैं। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या फिर आप इसको टेलीग्राम में सर्च करके भी ज्वाइन कर सकते हैं, या फिर आप वीडियो के नीचे जो कमेंट सेक्शन दिया गया है वहां पर भी आप लोग अपने जो भी कमेंट्स हैं, जो भी फीडबैक है, जो सजेशंस है, वो हमें वहां पर दे सकते हैं। बाकी इस पूरे के पूरे वीडियो सीरीज का जो Full Course है वो हमारी वेबसाइट पर अवेलेबल है, वहां पर आपको सारे के सारे वीडियोस मिल जाएंगे, साथ ही साथ चैप्टर वाइज नोट्स मिल जाएंगे पीडीएफ फॉर्मेट में, जिनको डाउनलोड करके आप कभी भी पढ़ सकते हैं। और साथ ही साथ चैप्टर वाइज क्विजेस भी वहां पर अपडेट किए जा रहे हैं, सो that कि आप लोग इस पूरे के पूरे सब्जेक्ट की जो तैयारी है वो हमारे प्लेटफॉर्म के साथ कर सकें, ठीक है।
कोर्स को परचेस करने में या कोर्स को हमारी वेबसाइट के थ्रू एक्सेस करने में अगर आपको कोई भी टेक्निकल क्वेरी आती है तो आप हमसे व्हाट्सएप के थ्रू इस नंबर पर या फिर जो हमारी OOkul हेल्प डेस्क की ईमेल आईडी है that is support at the rate OOkul dot C O, वहाँ पर हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। बाकी हमसे ज़्यादा जुड़ने के लिए आप हमें फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे, लिंक्डइन पे और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो मिलेंगे अगले लेक्चर में, इस चैप्टर को आगे कंटिन्यू करेंगे विद द प्रोजेक्ट एलिफेंट। तब तक के लिए अपना बहुत बहुत ध्यान रखिएगा। Please do take care of yourself. Thank you, have a nice day, bye bye.